बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ झटपट सी मज़ेदार सी गाजर के हलवे की रेसिपी। तो सिंपली एक कढ़ाई ले ली मैंने, उसके अंदर टू टेबल स्पून देसी घी डाल दिया। देसी घी डालने के बाद मैंने दो अदद इलायची, हरी इलायची लेके उसको अच्छे से कूट लिया था, वो इसके अंदर ऐड कर दी। जब घी मेरा गर्म हो गया, घी गर्म होने के बाद मैंने ये गाजर ली थी, आधा किलो गाजर है। इसको अच्छे से धोने के बाद मैंने कद्दूकश कर लिया था। अब मैं इसको अच्छे से फ्राई करूँगी। फ्राई का मतलब ये है इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा, जब तक के लिए मैं इसको फ्राई करूँगी। तो देखें ये तकरीबन आपको 10 से 15 मिनट तक इसको अच्छे से मीडियम फ्लेम पे आप चाहे तो रख के भी छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर चाहे तो आप चम्मच कंटिन्यू चला सकते हैं। तो मैं इसको अच्छे से फ्राई करूँगी। फ्राई करने के बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी चीनी, और चीनी ली थी मैंने तकरीबन एक प्याली चीनी है, कम ज़्यादा आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं ज़्यादा ले सकते हैं, कम तो कम डाल सकते हैं। तो चीनी मैंने एक प्याली ली। अब मैं इसको अच्छे से मिक्सअप कर लूँगी। और चीनी देखिए कितना पानी चीनी ने अपना छोड़ दिया है, तो इसको हमें अच्छे से खुश्क करना है जब तक इसका पानी बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए। तो जब तक पानी इसका खुश्क हो रहा है तो इसी में मैं ऐड कर दूँगी दूध। दूध मैंने लिया था एक कप, और ये फुल क्रीम दूध है, आप देख सकते हैं बलाई इसके ऊपर आ रही है। आ, मैंने बिल्कुल फुल क्रीम वाला दूध लिया था, क्योंकि ये जो मलाई है ना, ये जब इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो बिल्कुल ऐसा लगेगा खोया। तो ये देखिए अच्छे से हमें इसको भूनना है, और ये भूनते हुए मैं इसके ऊपर डाल दूँगी खोया। खोया तकरीबन मैंने एक प्याली लिया था। अब मैं थोड़ा सा मैंने गार्निशिंग के लिए रख लिया था अलग से। अब मैं इसके अंदर ऐड करने के बाद पाँच से दस मिनट तक चम्मच और चलाऊँगी कि ये अच्छे से खोया भी इसके अंदर मिक्सअप हो जाए। और आप याद रखिएगा आपको मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना है, ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं पकाना है। मीडियम फ्लेम रखिएगा तो आपका मज़ेदार सा gajar ka halwa तैयार होगा। सर्दियों की सौगात है gajar ka halwa। है gajar ka halwa रात के टाइम गरम गरम करके बिस्तरों में बैठ के खाया जाता है, बहुत मज़े का लगता है। तो इसके अंदर कंटिन्यू मुझे चमचा चलाना है। तो आप देख रहे हैं मैं चमचा चला रही हूँ। तो ये देखें हमारा gajar ka halwa हो चुका है बिल्कुल रेडी, और कितने माशाल्लाह से कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है बाहर से किसी हलवाई की दुकान से आया है। तो देख सकते हैं आप gajar ka halwa मेरा रेडी हो चुका है, गार्निशिंग भी कर दिया है मैंने। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने कमेंट में मुझे लाज़मी बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। फिर आपसे मुलाकात होगी, जब तक के लिए।